सो फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं दो यूनिक Agarbatti परफ्यूम्स के रिव्यू और दोनों फ्रेगनेंस में आपके लिए बेटर क्या हो सकता है करेंगे, हु इज बेस्ट, और दोनों का एक बेसिक कंपैरिजन हम लोग कर लेंगे। और यहाँ पे आपको कुछ अलग सी चेंजेस देखने को मिलेगा, दोनों का कंपेयर हम करना चाहें। सो फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं दो यूनिक Agarbatti परफ्यूम्स के रिव्यू और ये परफ्यूम्स कौन से होंगे इसके बारे में आगे इसी वीडियो में बात करेंगे। और उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि Agarbatti business से रिलेटेड ऐसी कुछ इंफॉर्मेशन आपको हमारे channel के थ्रू मिलती रहेंगी। वीडियो लाइक और channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सो फिर बढ़ते हैं हम कुछ नए परफ्यूम्स की नए रिव्यू की तरफ, क्योंकि अभी के टाइम पे जिस तरीके से हमारा जो रिव्यू का प्रोसेस चल रहा है, लोग काफ़ी अच्छा पसंद कर रहे हैं, रिस्पॉन्स भी कर रहे हैं। और सो फिर ये दो हमारे यूनिक परफ्यूम्स होंगे। एक तरफ है हमारे पास जेड ब्लैक और दूसरी तरफ आपको देखने को मिलेगी ब्लैक ORCHID. दोनों ही खास परफ्यूम है, दोनों यूनिक परफ्यूम है और अभी के टाइम जो सेलिंग पॉइंट है हमारा दोनों का ही इक्वल है, मतलब दोनों परफ्यूम्स ही काफी ज्यादा लोगों को पसंद आ रही है। और इसी का बेस रिव्यू मैं आपको बताने वाला हूं कि दोनों में फ्रेगनेंस का क्या डिफरेंस रहेगा, क्वालिटी कैसे आएगी और क्या आपके ब्रांड्स के लिए, आपकी अगरबत्ती के लिए बेटर तरीके से वर्क करेगा या फिर नहीं, परफॉर्मेंस क्या होगा, ये भी जो है आगे इस वीडियो में बात करते रहेंगे करेंगे। सो फिर सबसे पहले हम जो है ब्लैक ORCHID के बारे में बात करते हैं। सो फिर ये आपको कुछ इस तरीके से बॉटल्स दिखेंगी, 500 ग्राम का ये बॉटल आपको देखने को मिलेगी और यूनिक जो है इसमें ग्राफिक्स आपको एज अ देखने को मिलेगा। नीचे कुछ बेसिक डिटेल्स और परफ्यूम से रिलेटेड जो बेसिक डिटेल्स है उसका मेंशन किया गया है। ओवरऑल देखा जाए तो कुछ इस तरीके से आपको ये जो है पूरा बॉटल और इसके ऊपर का जो है ग्राफिक्स जो है देखने को मिलेगा। और जो दूसरी तरफ हमारे पास है जेड ब्लैक, इसके भी ग्राफिक्स काफी यूनिक आपको देखने को मिलेंगी। बॉटल्स वही है 500 ग्राम की और कुछ बेसिक डिटेल्स के साथ आपको ये चीजें जो है देखने को मिलेगी। सबसे पहले हम एक छोटा ट्रायल लेते हैं और इसके फ्रेगनेंस को देखते हैं। तो ये बेसिकली फैंसी नोट्स में होने वाला है और ये हमारा है ब्लैक ORCHID और इसमें जो फ्रेगनेंस आएगी वो भी बेस फैंसी नोट के साथ में फ्लावर का टच इसमें से देखने को मिल रहा है। ऐसे चीज़ों में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है, तो इसके लिए हम जो है हमारा जो पुराना टेक्निक है वो इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं बीकर में, क्योंकि एक तरफ ही इसको इस्तेमाल करने से, एक तरफ इसको इस्तेमाल करने से चीज़ें समझ में नहीं आ रही है। मैं सोचा हो जाएगा, नहीं हो रहा है, तो फिर ये ले लेते हैं हम यहाँ से।
कुछ क्वांटिटी में ये फ्रेगनेंस आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। थोड़ा सा येलो बेस है इसका और लिक्विड फॉर्म जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। अब दूसरी तरफ हम रख लेते हैं ORCHID, इतना काफ़ी रहेगा। और यहाँ पे आपको कुछ अलग सी चेंजेस देखने को मिलेगा। दोनों का कंपेयर हम करना चाहें ऑयल के फॉर्म का, तो यहाँ पे थोड़ा सा येलोनेस आएगा और यहाँ पे ऑरेंजी फॉर्म में इसके ऑयल के लिक्विड देखने को मिलेंगे। फ्रैगनेंस दोनों के काफ़ी सुपर आपको एज अ स्मेल करने पे मिलेगा। और अभी मैं दोनों के साथ में हूँ तो कंफ्यूजन ना हो कि एक्चुअल में नोट्स क्या-क्या होने वाले हैं। तो फटाफट से इसका जो ट्रायल लेना होता है हमारा उसी तरीके से ले लेते हैं। कुछ स्टिक्स हम लोग जो है ट्राई करते हैं। दो स्टिक्स हमने इसके लिए रख ली, दो और निकाल लेते हैं, दो यहाँ पे और जो है निकाल लिए। सबसे पहले हम जो है जेड ब्लैक का एक बार देख लेते हैं। थोड़ा सा डीपिंग प्रोसेस होगा, उसके बाद जो नोट इसमें से निकल निकलने वाली है, जो बेस फ्रेगनेंस वो होगा, उसके बारे में बात करेंगे। सो फिर जो है यहाँ से हमने डीपिंग का प्रोसेस जो है कंप्लीट कर लिया है और ये हमारा ट्रायल के लिए काफ़ी रहेगा। तो यहाँ से हम इसे रख लेते हैं नीचे पे और ये हमारे हाथ में रह गया डीपिंग किया हुआ स्टिक। सो फिर सबसे पहले इसके जो नोट्स मैंने अभी कुछ आपको बताने की कोशिश की थी, ये हमारा base Z black fancy notes में आपको देखने को मिलेगी। फ्रेगनेंस के बारे में और इसके नोट्स के बारे में आपको मैं बताने की कोशिश करता हूँ। जेड ब्लैक मीन्स देखा जाए तो अभी के टाइम में काफ़ी पॉपुलैरिटी इसकी है, क्योंकि लोग अभी के टाइम पे फ्लावर नोट की जगह पे फैंसी ज़्यादा जो है यूज़ करना चालू कर चुके हैं और कस्टमर्स की डिमांड भी यही कि उनको फ्रेगनेंस थोड़ा यूनिक होना।
बात तो सही है। <laughs> दौड़ना तो पड़ता है।
मैंने आपको बताया था कि ये फैंसी नोट्स आपको देखने को मिलेगी एज अ एक यूनिक फ्रेगनेंस जेड ब्लैक, और हल्का इसमें आपको फ्लावर का टच भी मिलेगा। और जो सबसे अच्छी चीज़ है इसमें ये फ्रेशनेस कूलिंग वाली आपको फील इसमें से नज़र आएगी। जब भी आप इसे यूज़ करेंगे तो लगेगा कि हाँ यार कुछ चीज़ें अलग सी हो रही हैं। तो ये इस जेड ब्लैक की खासियत है जो कि आपको थोड़ा सा फीलिंग देगा कूलिंग, कूलिंग वाली, मतलब ठंडकता वाली जो फ्रेगनेंस है वो। और इसी के साथ जो है इसमें फैंसी बेस फ्लावर का भी टच देखने को मिलेगा, जो कि आपके इस फ्रेगनेंस को जो है काफ़ी अच्छा लास्टिंग करके रखेगा। और एग्जैक्ट टाइम में इसकी फ्रेगनेंस जो है काफ़ी अच्छा बूस्टिंग आपको देगी। मतलब एज अ जब आप इसे प्रोसेस करेंगे तो ये क्वालिटी काफ़ी अच्छा प्रीफर करने वाला है।
फिर ये कुछ हमारा डेपिंग हो चुका है और ORCHID मतलब ये थोड़ा यूनिक आपको लगेगा, बेटर देन Z BLACK लगेगा आपको। और आगे मैं इसके फ्रेगनेंस की बात करूं तो फ्लावर टच इसमें कुछ एनिमेशन आपको भी दिख रहा होगा, थोड़ा सा फ्लावर का हमने इसमें प्रोसेस किया हुआ है। और ये बेस वनीला फॉर्म का एक फ्रेगनेंस आपको देगा, फील आएगा, मतलब एज अ वनीला आपने ट्राई किया होगा, जलाया भी होगा, यूज़ किया होगा कहीं ना कहीं, तो वनीला की एक अलग सी फ्रेगनेंस आपको देखने को भी मिल जाती है, जो कि हमारे लिस्ट से अभी बाहर है, बट बहुत जल्दी आपको वनीला भी देखने को मिलेगा। वनीला, वनीला जो भी आप कहना चाहो, क्योंकि लोग दोनों तरीके से इसके जो है नाम्स बोलते हैं। तो ये हो गया भाई। तो सबसे पहले मैं क्या बोल रहा था भूल गया। आ, सबसे पहले नोट समझते हैं इसमें। तो बेस टॉप नोट इसके फैंसी रहेंगे और इसी के साथ फ्लावर टच आएगा। फ्लावर टच में आपको वनीला का टच मिलेगा। एज अ इसके फ्रेगनेंस में हल्की सी कड़वी स्मेल भी आपको देखने को मिलेगी, जो कि थोड़ा स्वीट स्वीट में कड़वा जो बोलते हैं ना, वो वो आपको देखने को मिलेगा। और यूनिक तो ये भी है, परफॉर्मेंस में ये भी आपके साथ ज़रूर देगी, आपकी अगरबत्ती में एक अच्छा क्वालिटी देगा, जान में जान लेके आएगा। मेरे तरफ से ये दोनों हमारे फ्रेगनेंस जो कि 100% आपके क्वालिटी के लिए बेटर है, जेड ब्लैक और ब्लैक ORCHID। अब चीज़ें जो है आपके ऊपर डिपेंड करेगी कि आप इसे किस तरीके से पसंद करते हैं। और लिस्ट काफ़ी सारे हैं अपने पास फ्रेगनेंस के। सो फिर आप कुछ यूनिक अपने ब्रांड्स के लिए फैंसी नोट्स की तलाश में है कि यार कुछ होना तो अलग होना, कुछ अच्छा नोट होना। और आ, देखा जाए तो मार्केट्स में अभी के टाइम पे जितनी अच्छी फ्रेगनेंस हो, जिस जिस फ्रेगनेंस की लास्टिंग अच्छा हो, परफॉर्मेंस अच्छा करती हो, आज के टाइम पे वही चीज़ें चलती हैं। अदरवाइज आप कुछ दिन काम करोगे, कस्टमर बोलेगा भाई फ्रेगनेंस नहीं आ रहा है, सुगंध नहीं आ रही है। तो ये कंप्लेन से आप अगर बचना चाहो तो इन दोनों को ट्राई कर सकते हो। दोनों का एक बेस डाइल्यूशन रेशियो मैं बताता हूँ। ये हमारा जो है जेड ब्लैक एवरेज फाइव सिक्स का one is to five six का रेशियो कवर कर लेगा। अगर वाइट है आपका या ब्राउनिश स्टिक आप यूज करते हैं तो सिक्स, और ब्लैक और रेगुलर अगरबत्ती के लिए फाइव। और इसके भी डाइल्यूशन मैं बोलूं तो ये थोड़ा सा आपको फोर फाइव का डाइल्यूशन देगा, क्योंकि ये बेस इसके फ्लावरी जो वनीला बेस है फैंसी के साथ में उसका टच ज़्यादा है। तो इसके वजह से मैं तो यही सजेस्ट करूंगा कि जो भी फ्लावर का टच जिसमें बहुत ज़्यादा होता है उसका जो है जो डाइल्यूशन रेशियो वो कम से कम रखना चाहिए, क्योंकि क्या होता है कि फ्लावर नोट ना फ्लोइंग में थोड़ा सा टाइम लेता है। तो इसके वजह से मैं ये कहना चाहता हूँ कि उसका डाइल्यूशन आप कम से कम रखें, पहले ट्रायल लें, छोटा ट्रायल लें, उस ट्रायल में जो रिजल्ट आपको मिलता है फिर उस रिजल्ट के हिसाब से आप काम करें। तो इसका मैं आपको डाइल्यूशन पर बता रहा था, तो ये आपका अप्रॉक्स जो आ, मैं मैक्सिमम परफॉर्मेंस करेगी वो one is to four five में आप इसे कर सकते हैं। दोनों परफ्यूम्स काफ़ी यूनिक्स हैं और ये काफ़ी टाइम से हमारा सेलिंग पॉइंट में काफ़ी हिट प्रोडक्ट है, मतलब इसकी डिमांड दिनों ही दिन बढ़ती जा रही है। बट हमारा अभी रिव्यू का प्रोसेस में थोड़ा सा टाइमिंग थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, इसलिए थोड़ा सा इसका रिव्यू आना लेट हो गया, बट रिव्यू भी कंप्लीट हो चुका है। और काफ़ी सारे ऐसे फ्रेगनेंस हैं जिसके काफ़ी सारे रिव्यूज वीडियो आपको channel पे अपलोड किए गए हैं, तो आप उसे चेकआउट ज़रूर कर सकते हैं। जो यूनिक अच्छे जो परफ्यूम्स आपके लिए लगते हैं उसे उसके बारे में बेसिक डिटेल और ऑर्डर भी आप कर सकते हैं। और इसी के साथ जो है आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं तक अंत। और Agarbatti perfume से रिलेटेड कोई भी इंक्वायरीज हैं आपकी तो आप हमें कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके प्राइस क्या होंगे, डाइल्यूशन मैंने बता दिया, और बेसिक डिटेल्स के लिए आप हमें कॉल या व्हाट्सअप ज़रूर करें। मिलते आने वाले किसी नए रिव्यू वीडियो की तरफ, तब तक के लिए धन्यवाद।